सोचल मीडिया में बायकॉट ब्रमहास्त्र हैस्टेक टेंड होने के बाद बारी अब फिल्म के परफॉर्मेंस की है ब्रमहास्त्र पार्ट वन शिवा अच्छाई और बुराई की लड़ाई से ज़्यादा एक लव स्टोरी लगती है फिल्म बरमहास्त्र एक वीडियो गेम देखने जैसा है हॉलिवड फिल्मों के शौक्रिन दर्सकों के लिए कुछ खास इस फिल्म में नहीं है फिल्म न तो सनातनी पौरानिक गाथाओं के बेक्राउंड को ही असरदार तरीके से दर्सकों के सामने रख पाई है और नहीं दिव अस्त्रों को समझा सकी है आपको बता दे कि फिल्म के लेखक और डायरेक्टर आयान मुखर जी है जिन्होंने इस फिल्म को हिंदू माइथोलोजी और साइफाई का एक मिश्रन बनाया है जो एक प्रेम कहानी की प्रिष्ट भूमी के रूप में काम करता है जो कम सकम कहने के लिए असा मानने है आईए अब देखते हैं कि सोशल मीडिया में क्या कुछ इसके बारे में लिखा जा रहा है कि अधिया इसके बारे में लिखा जाईब के लिए झाल बनाया है